नमस्कार, मैं आपके साथ महेंद्र श्रीवास्तव। आज हमारे शहर मनासा में बंजारा समाज के राष्ट्रीय संत गोपाल चैतन्य बापू आज हमारे बीच में हैं। बंजारा समाज में एक जागृति पैदा करने के लिए और आज उनका विजिट यहाँ पर हुई। हम आपका स्वागत और अभिनंदन करते हैं। सर, आज आपका क्षेत्र में आने के पीछे का लॉजिक क्या है?
सर, हमारे इस क्षेत्र में आने का लॉजिक केवल इतना है कि अभी जलगांव ज़िले के अंदर जो जामनेर तहसील है और गोदरी ग्राम है, वहाँ एक अखिल भारतीय हिंदू बंजारा सकल बंजारा समाज का एक कुंभ रखा है। तो इस कुंभ को लेकर कि इस समाज में जागृति हो, क्योंकि ये कुंभ रखा गया है महाराष्ट्र में, तो मध्य प्रदेश के बंजारे को क्या पता। इसके लिए हमने ये प्रवास निकाला कि जहाँ जहाँ बंजारे समाज के गांव हैं, तांडे हैं, वहाँ वहाँ पर हम उनसे जाके थोड़ा मिले और उनको कहे कि आप सब लोग एक समाज के लिए एक बहुत बड़ा एक प्लेटफार्म या एक समाज का एक कुंभ, जहाँ पूरे देश के बंजारे समाज के लोग वहाँ पर आएंगे, जिसको देखकर, क्योंकि कोई राज्य में कैसा है, कोई राज्य में कैसा है, तो वहाँ पर जब ये लोग इकट्ठे होंगे तो दूसरे राज्य के, जैसे महाराष्ट्र राज्य के बंजारे लोग हैं, वो सुशिक्षित है, वो लिखे पढ़े हैं, हम्म, तो वहाँ पर यदि मध्य प्रदेश का बंजारा जाता है तो उनको देख के सीखेगा, यार ये तो बहुत बड़े अच्छे लोग हैं, ये हमारे समाज के अच्छे हैं, तो हम भी ऐसे बने। हम्म, इस धारणा को लेकर ये कुंभ की एक रचना की गई है और इसी के लिए यही हेतु से कि सब लोगों में एक प्रचार प्रसार हो जाए ताकि इनको पता चल जाए कि हमारे लिए, हमारे समाज के लिए वहाँ कुंभ हो रहा है। नहीं तो अपने देश में तो चार कुंभ होते हैं, उसमें तो सब समाज जाता है, हुँ? लेकिन इसको एक सामाजिक कुंभ नाम दिया है।
जी जी बापू, कब से हो रहा है?
ये होगा 25 जनवरी से 30 जनवरी 2023।
अनुमानित संख्या कितनी उसमें होगी?
अनुमानित संख्या सर इसमें 8 लाख से 10 लाख इस 6 दिन में लोग आएंगे।
अच्छा, इसमें चीफ गेस्ट आपके कौन रहेंगे?
चीफ गेस्ट तो इसमें 7 राज्य से 7 मंत्रियों का चल रहा है, मुख्यमंत्रियों का, और केंद्रीय मंत्री भी इसमें आ सकते हैं, हम्म, उनका भी चल रहा है।
जी जी। और कौन इसमें होंगे?
और तो अभी जो जितना एक अनुमानित है, हम्म, ये ये है।
कहीं इसके इसके ऊपर कोई पॉलिटिकल बैनर तो नहीं है आपका?
नहीं नहीं, पॉलिटिकल बिल्कुल इसमें पॉलिटिकल कुछ भी नहीं है, क्योंकि समाज का है ना ये, ये समाज के हित के लिए किया जा रहा है। और ये स-, इसको जो है कुंभ को जो खड़ा किया है, ये हमारे संघ ने किया।
जी जी।
संघ के साथ साथ हमारे समाज के जो कहीं ऐसे लोग हैं ना, हम्म, जो समाज का हित चाहते हैं। जैसे मैं साधु हूँ, शरीर भले समाज का है, लेकिन साधु जो है हर हिंदू समाज का हित चाहता है, इसीलिए मैं हित चाहने के लिए मैं घूम रहा हूँ। तो इसीलिए इस समाज में कहीं ऐसे बड़े लोग भी हैं जो समाज के हित चिंतक है।
हम्म?
मालवा अंचल में बहुत बड़ा बंजारा समुदाय है ये क्षेत्र में, क्या रिस्पांस आपको मिल रहा है?
जी। जी, मुझे, मैं अभी जहाँ जहाँ बैठक ले रहा हूँ वहाँ वहाँ मुझे रिस्पांस अच्छा मिल रहा है कि बाबा जी हम तो पहले ये धन्य हो गए कि आप हमको यहाँ पर आके दर्शन दिए, आपके आशीर्वचन सुनने को मिले, लेकिन आप जो हमको कह रहे हैं हम ज़रूर आएंगे उस कुंभ में।
एक और मेरा सवाल बापू आपसे ये कि बंजारा समुदाय शिक्षा में कहीं न कहीं पिछड़ा हुआ है, इसके लिए समाज क्या कर रहा है?
ज़रूर। इसके लिए जो है ना, देखो महाराष्ट्र में जो है, महाराष्ट्र में बंजारा समाज पिछड़ा हुआ नहीं शिक्षा से, क्योंकि वहाँ आश्रम स्कूलें हैं, हम्म, और बड़ी बड़ी स्कूलें खुली हुई है। जैसे हमारे मुख्यमंत्री हो गए वसंतराव जी नाइक, इन्होंने समाज को वहाँ पर शिक्षा में बहुत आगे किया, इसलिए महाराष्ट्र में बंजारा समाज शिक्षा में बहुत आगे है। एक सिपाही से लेके कलेक्टर तक के लोग हैं। लेकिन दूसरे राज्य में शिक्षा का अभाव रहा, क्योंकि दूसरे राज्य में कोई ऐसे समाज के कोई वरिष्ठ लोग नहीं हुए, कोई मंत्री नहीं हुए, हम्म, कोई ऐसे लोग नहीं हुए जो इन समाज के लिए राज्य में जाकर मुख्यमंत्री के पास जाकर झगड़ा करके इस समाज के लिए कुछ न कुछ लाए, इनकी शिक्षा का वो करे। लेकिन अब धीरे धीरे जो है, अब धीरे धीरे मध्य प्रदेश में भी शिक्षा का प्रचार प्रसार हो रहा है, लेकिन उतने मात्रा में नहीं जितने मात्रा में महाराष्ट्र में है।
हम्म, हम्म, हम्म। उतना यहाँ पे
आ, देखो कर्नाटक में जो है, कर्नाटक में भी सभी बंजारे समाज के कई बच्चे जो है नीचे से लेके तो कलेक्टर तक के, हाँ, ऐसे यानी जहाँ एक शिक्षा का वो है।
जी।
मध्य प्रदेश में यदि जहाँ तक अब मेरा जीवन है, मैंने जहाँ तक अवलोकन किया है, ये समाज थोड़ा जंगलों में रहा, शिक्षा से थोड़ा दूर रहा, इनको कहने वाला कोई नहीं रहा। आज मैं सत्संग करता हूँ तो मैं सत्संग में शिक्षा की बातें करता हूँ कि अपने बच्चों को पढ़ाओ, हम्म, लेकिन संस्कार युक्त पढ़ाओ।
जी, जी, जी।
संस्कार भी चाहिए उसको, पढ़ाई भी चाहिए और संस्कार भी चाहिए। तो ऐसे समाज में आज मध्य प्रदेश में भी लोग अपने बच्चों को पढ़ाई कराने लगे।
जी, जी।
हम्म, ऐसे कहीं अभी भी मध्य प्रदेश में हम्म, इस समाज की बेटियां डॉक्टर है। हम्म, अभी मैं इंदौर में आया था तो एक बेटी जो मेरी शिष्या ही है, वो मुझे मिलने के उनको उसको पता चला तो मुझे सुबह सुबह मिलने आई। तो वो डॉक्टर है।
हम्म, हम्म।
तो ऐसी कहीं डॉक्टर भी बन रहे हैं, कहीं वो इंजीनियर भी बन रहे हैं। अभी मेरे साथ वो विनोद पवार करके बच्चा डॉक्टर ये ये है, इंजीनियर है।
अच्छा, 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 हाँ, हाँ।
हाँ, तो ऐसे कहीं लोग अभी इंजीनियर बन रहे हैं। जहाँ जहाँ जो जिससे मैंने आपको कहा कि यदि मैं आप, आप अच्छे व्यक्ति हो, यदि आपके संग में यदि कैलाश भाई बैठे हैं तो आप अच्छे व्यक्ति के गुण उनमें आ जाएंगे।
तो ऐसे जो है, ऐसा समाज अच्छे लोगों के बीच बैठने लगा, तो ये सारा चलने लगा शिक्षा का। फिर भी जो है दूसरे राज्य में, जैसे राजस्थान में भी शिक्षा का अभाव कम है इस समाज में, यूपी में भी शिक्षा का अभाव कम है, यानी फिर भी वहाँ है, लेकिन मध्य प्रदेश में बहुत शिक्षा का अभाव कम रहा। लेकिन अभी जो है, अभी मध्य प्रदेश के जो बंजारे हैं, ये अपने बहन बेटियों को, बच्चों को पढ़ाने लगे।
जी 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 जी। अच्छा लगा आपसे मिलकर आज।
जी।
आपने प्रवास मनासा में किया।
जी, धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.
जय श्री कृष्ण।